So welcome back to asgroup, मेरा नाम है आमिर और हाजिर हूँ अकाउंटिंग सीरीज की नई क्लास नया वीडियो लेकर। अकाउंटिंग की अपनी आज की इस क्लास में हम देखेंगे अगर हमें Tally Prime में इंसेंटिव पेबल की एंट्रीज को बनाना है विद प्रॉपर TDS डिडक्शन तो वो हम कैसे करेंगे, कौन सा कौन सा सेक्शन अप्लाई किया जाता है, कैसे हम TDS डिडक्ट करते हैं और अगर हमें बाद में TDS की पेमेंट की एंट्रीज को पास करना होगा तो वो हम कैसे करेंगे। चलिए, इसके लिए मैंने अपना Tally Prime सॉफ्टवेयर ओपन कर लिया है। सबसे पहला काम जो मैं करने वाला हूँ, मैं कंपनी क्रिएट करने वाला हूँ, तो मैं यहाँ से क्रिएट पे चला जाऊँगा। क्रिएट पे जाएंगे और मैं यहाँ से मान लीजिए टी आ, कुछ भी लाइक इंसेंटिव विथ TDS मैं ये बना लेता हूँ कंपनी। बाकी की डिटेल्स आप भर लीजिएगा अपनी इच्छा अनुसार। मैं यहाँ पे ऐसे जल्दी जल्दी भर देता हूँ। स्टेट हम उत्तर प्रदेश रखेंगे एंड then यहाँ से हम पिन कोड डालेंगे और बाकी मैं बहुत कुछ नहीं भरता, कंट्रोल ए करके सेव कराता हूँ। जब आप कंपनी क्रिएट कर लेंगे, कंपनी क्रिएट करने के बाद जब आप कंट्रोल ए करते हैं तो आगे आप इस स्क्रीन पे आते हैं जहां पर आपको अपनी कंपनी की टैक्स से संबंधित सेटिंग्स करनी होती है। इसके अलावा अगर आपको कोई एक्स्ट्रा चीज़ इनेबल करनी है तो वो भी आप यहाँ से करते हैं। अगर इस विंडो पे आप नहीं हैं तो आप F11 करके भी आप यहाँ पे आ सकते हैं, ये कंपनी फीचर्स ही है। यहाँ एक साइड पे आप देखेंगे तो आपको टैक्सेशंस दिखाई देता है, जहां पर सबसे ऊपर आपको जीएसटी एंड then उसके नीचे आप देखेंगे आपको TDS से संबंधित सेटिंग्स दिखाई देती है। अगर आपको ये ना दिखाई दे तो आपको यहाँ ऊपर से आप साइड में देखेंगे जहाँ पे आपको यस एंड नो दिखाई देता है, आप यहाँ पे यस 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 करते जाइएगा, आपको यहाँ पे दिखाई देना शुरू हो जाएगा। अब जैसे आप एंटर करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पैनल ओपन होगा जहां पर आपको पैन नंबर डालना है। इस पे मैं डिटेल में वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैंने आपको बताया था कि TDS एग्जैक्टली क्या होता है, कैसे डिडक्ट किया जाता है, सेक्शंस क्या हैं, TDS रेट्स क्या होते हैं, इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट क्या होती है। अगर आपने देखा नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर आप उसको ज़रूर देख लीजिए। अगर हम बात पैन नंबर की करते हैं तो यह दस अंकों का होता है। अब इस पर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ। दस अंकों में से पाँच अल्फ़ाबेट्स होंगे आपके और पाँच न्यूमेरिक अंक होंगे। तो मैं यहाँ से मैं ऐसे ही कोई एक डमी डाल देता हूँ एफ। देखिए यहाँ पे मैंने शुरू में चार अल्फ़ाबेट्स ऐड किए हैं, फिर मैंने पांच न्यूमेरिक अंक और लास्ट में एक अल्फ़ाबेट फिर से ऐड कर दिया है। दोनों को सेम रिपीट कर दीजिए। इसके बाद जो TDS काटने वाला है, डिडक्टर है, वो क्या है, कोई एक व्यक्ति विशेष है या कंपनी है। मैं तो कंपनी के लिए डेटा एंटर करता हूं तो मैं यहाँ से कंपनी करूंगा। इसके बाद जो इस पोस्ट पर बैठा होगा, जो ये सारी एंट्रीज को पास कर रहा होगा, अगर आप उसकी भी डिटेल्स ऐड करना चाहें तो यहाँ से आके यस कर दीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पे उसका नाम डाल देना है, उसके फादर का नाम डाल देना है, किस पोस्ट पे है आपको वो डाल देना है, उसका पैन नंबर और बाकी की डिटेल्स आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसके बाद लिखा हुआ ignore IT exemption limits for the TDS deduction, आप यहाँ से चाहें तो यस कर लें, वो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से है, और कंट्रोल ए करके सेव करा दे। फिर कंट्रोल ए करके सेव करा दे। इस तरीके से आपने TDS से संबंधित सेटिंग्स तो कर ली है। अब अगला काम आपका जो होने वाला है वो है आपका लेजर्स क्रिएशन का। वो इंपॉर्टेंट लेजर्स बना लीजिए जिनका आप इस्तेमाल करेंगे जब आप TDS की एंट्रीज को पास करेंगे या फिर आप इंसेंटिव पेबल की एंट्रीज को पास करेंगे। तो यहाँ से मैं क्रिएट पे जाऊंगा और सबसे पहला लेजर जो मैं बनाने वाला हूँ वह इंसेंटिव का ही, इंसेंटिव पेबल। इनडायरेक्ट एक्सपेंस रखूंगा और बाकी मैं यहाँ से, क्या यहाँ पर अभी TDS कहीं पे नहीं दिखाई दे रहा है तो हमें TDS को इनेबल करना पड़ेगा, क्योंकि आपने इस लेजर के लिए TDS इनेबल नहीं किया है। तो मैं मोर डिटेल्स पे एक बार जाके देख लेता हूँ और यहाँ से TDS डिटेल्स नीचे दिखाई दे रहा है आपको, इसको यहाँ पे इंटर करना है, ठीक है, एंटर कर दीजिएगा। देखिए वहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा था तो मैंने जल्दी मैंने फिलअप नहीं किया था, मुझे लगा था ऑप्शन आगे आ जाएगा, लेकिन अब मुझे दिखता है कि उसको एक्टिवेट तो करना पड़ेगा आपको, तो यहाँ से एप्लीकेबल कर दीजिएगा, ठीक है। वहाँ पे ना दिखाई दे तो एप्लीकेबल करिएगा और यहाँ से क्रिएट कर लीजिएगा, ठीक है। अब ये TDS है क्या आपका, TDS on incentive, enter press कर दीजिए। इसका सेक्शन 194 आर है, एंटर कर दीजिए। और इसका पेमेंट कोड वगैरह रहने दीजिए, आप यहाँ पर आप चार्जेस भर दीजिए, 10% डिडक्शन होना है। इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट जो होती है वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है, वैसे इतना कंपलसरी नहीं है डालना, वो भी पूरे एक साल में, ठीक। कंट्रोल करते हुए मैं यहाँ पे सेव करा दूंगा। तो इस तरीके से आपने पहला लेजर बनाया। अब जिस व्यक्ति को आप TDS पे करने वाले, मैंने मान लीजिए रोहन को पे करने वाला हूँ, तो मैं रोहन बना लेता हूँ। एंटर प्रेस करूंगा। एंटर प्रेस करने के बाद ये हमारे लिए सन्ड्री क्रेडिटर होने वाला है, क्योंकि मैं इसको पेमेंट करने वाला हूँ, तो यहाँ से मैं एंटर कर दूंगा। एंड आप नीचे देखेंगे आपको यहाँ पे TDS एप्लीकेबल दिखाई दे रहा है, आप इसको यस करें। एंड then enter करने के बाद आपको यहाँ पे उससे संबंधित कोई चीज़ें बतानी है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे इंडिविजुअल एच यू एफ दिखाई दे रहा है, मतलब ये मेरे लिए काम करता है, एक व्यक्ति मात्र है। और यहाँ से लिखा हुआ है TDS is same as voucher, आप यहाँ पे यस कर दीजिए, ठीक है। और बाकी की चीज़ें आपको यहाँ पे फिलहाल कंट्रोल है। हाँ, एक चीज़ और देख लीजिएगा, यहाँ पर आप चीज़ें क्रिएट करेंगे तो चीज़ें क्रिएट करते समय यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा है आपको लाइक उसके पैन से संबंधित डिटेल्स, वो आप भरना चाहें तो भर दीजिए। मैं फिलहाल भर देता हूँ, या मान लीजिए नहीं भरते हैं तो ये डबल हो जाएगा जस्ट, तो मैं यहाँ से कंट्रोल ए करके सेव कराऊंगा, ठीक है। अब अगला जो हमें काम करना है वो ये TDS डिडक्ट करेंगे तो हमें TDS का भी एक लेजर बनाना पड़ेगा, TDS ऑन इंसेंटिव। हम यहाँ पे इंटर प्रेस कर देंगे और यहाँ से मैं रखूंगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस।
एंड then मैं यहाँ से, और इसके बाद मुझे यहाँ से TDS लेना है एंड then मैंने जो पहले से बनाया हुआ था उसको सेलेक्ट करूँगा और कंट्रोल ए कर दूंगा, ठीक है। अब हमने ऑलमोस्ट जितने भी इंपॉर्टेंट लेजर्स थे वो बना लिए हैं, मैं एक बार फिर से देख लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं TDS रोहन का काटने वाला हूँ और इंसेंटिव पेबल की मैं एंट्री पास करूंगा। चलिए अब हम एंट्री पास करके देख लेते हैं एग्जैक्टली कैसे एंट्री पास की जाएंगे। तो मैं वाउचर पे आऊँगा और पहले हम TDS जनरेट करेंगे, ठीक है। तो पेमेंट मैं बाद में करूंगा। तो जनरेट करने के लिए यहाँ से मैं जाऊंगा जनरल वाउचर पे, ठीक है। जनरल वाउचर पे जाएंगे और जिस चीज़ का आप TDS डिडक्शन कर रहे हैं आप वो यहाँ पे ऐड कर दीजिए। मुझे इंसेंटिव पेबल का करना है और मैं इसका पेमेंट करने वाला हूँ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मान लीजिए इंसेंटिव का, तो मैं यहाँ से इंसेंटिव को फिफ्टी थाउजेंड भरूंगा। इसके बाद जैसे मैं यहाँ से रोहन लूंगा, आप देखेंगे रोहन का ऑटोमेटिक TDS इसने दस परसेंट काट लिया है, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सॉरी, दस परसेंट नहीं बीस परसेंट काटा है। वजह क्या है, क्योंकि मैंने रोहन का पैन नंबर नहीं दिया था। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आप पैन नंबर देते हैं तो जो उसका रेट होगा, जैसे मान लीजिए दस परसेंट है, अगर उस आप पैन नंबर नहीं देते हैं तो ये जस्ट अपोजिट हो जाता है, डबल हो जाता है, सॉरी डबल, यानी कि अगर दस परसेंट कट रहा था तो अब उसकी जगह पे बीस परसेंट कटेगा, तो यहाँ पे बीस परसेंट कट रहा है। इसके बाद आप यहाँ से न्यू रेफरेंस डालते हुए आगे बढ़ जाइए और मैं यहाँ से आगे करते हुए यहाँ पे भी TDS डाल देता हूँ ये। तो आपकी ओवरऑल एंट्रीज ये बन जाएगी, जिसमें हमने क्या किया है, हमने इंसेंटिव पे करना था हमें, तो मैंने इंसेंटिव पे करते समय यहाँ पर सबसे पहले तो उसको इंसेंटिव को जनरेट किया है। किसके लिए था, रोहन के लिए था। जब हम उसको पचास हजार रुपए का पेमेंट करते तो उसमें हमें पेमेंट उसको फोर्टी थाउजेंड का करना था, क्योंकि हमने उसका बीस परसेंट TDS डिडक्ट किया है। बीस परसेंट क्यों काटा जबकि काटना दस परसेंट चाहिए था, क्योंकि सामने वाले का हमारे पास पैन नंबर नहीं है। और पैन नंबर की गाइडलाइन ही यही है कि अगर सामने वाला व्यक्ति आपको पैन नंबर नहीं देता तो जो भी उसका TDS रेट होगा वो जस्ट डबल हो जाएगा। यानी अगर दस परसेंट कट रहा था TDS तो उसका बीस परसेंट कटेगा, क्योंकि सामने वाले ने आपको पैन नंबर नहीं दिया है। बाकी की डिटेल्स आप यहाँ पे भरेंगे और आप कंट्रोल करके इसको सेव कराएंगे। अब अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर अब हम रोहन को पेमेंट करना चाहें तो पहले पेमेंट कर दें, और चाहे तो जो TDS हमने डिडक्ट किया है पहले वो TDS हम सरकार को पेमेंट कर दें। दोनों ही तरीके हैं आपके पास। अगर आपको चेक करना हो तो आप यहाँ से डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पे आ सकते हैं और यहाँ से आपको जाना है स्टेचुरी रिपोर्ट्स पे, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे आप TDS रिपोर्ट्स में जाकर आप TDS आउटस्टैंडिंग देख सकते हैं। TDS आउटस्टैंडिंग में आपको वो पैसे दिखाई देंगे जो आपने डिडक्ट तो कर लिया है लेकिन आपने अभी तक पेमेंट नहीं किया। मैंने यहाँ पे डिडक्शन किया है दस हजार रुपए का, जो आप देख सकते हैं TDS ऑन इंसेंटिव है। अगर आप चाहें तो एंटर करके आप वहां पर देख सकते हैं पेंडिंग अमाउंट दस हजार रुपए है जो सरकार को पे करना है। अब हम यहाँ से स्केप करके बाहर आएंगे और मैं फॉर्म ट्वेंटी सेवन क्यू के अंतर्गत इसका पेमेंट करूंगा। तो जब यहाँ पे मैं पहुंचूंगा, अब इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आप देखेंगे स्टेट पेमेंट आपको दिखाई देगा जिसमें आपको TDS सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे डेट्स डाल देनी है जो भी है, अपना सेक्शन सेलेक्ट कर लीजिए। और इसके बाद आप जो पेमेंट करने वाले हैं वो यहाँ से ऑल पेमेंट सेलेक्ट करते हुए मैं कैश पे आऊंगा और आप देख रहे हैं यहाँ पे दस हजार रुपये पेमेंट आपका दिखा रहा है। मैं कंट्रोल ए करके इसको सेव करा दूंगा। अब अगर मैं यहाँ पे वापस आपको आउटस्टैंडिंग में दिखाऊंगा तो यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखाई देगा, क्योंकि जो भी आपने TDS काटा था उसका पेमेंट कर दिया है।
अब अगर आप चाहें तो रोहन का जो पेमेंट बाकी है आप वो भी कर सकते हैं, क्योंकि अभी हमने उसका पेमेंट जनरेट किया है, अभी पेमेंट किया नहीं है। तो अब यहाँ से बाई में रोहन डाल दीजिए, चूँकि दिखा रहा है आपको फोर्टी थाउजेंड पे करना है, तो आप यहाँ से फोर्टी थाउजेंड डाल दीजिए। और अब, अब आप जिसमें फॉर्म में पेमेंट करना चाहे वो आप उस फॉर्म में पेमेंट कर दें। मैंने तो कैश के अलावा कोई खास लेजर बनाया नहीं है, तो मैं कैश में ही पेमेंट करूंगा और कंट्रोल ए करके सेव करा दूंगा। तो होप्स आपको समझ आया होगा। अगर आपको Tally Prime में इंसेंटिव पेबल की एंट्रीज को पास करना है विद प्रॉपर TDS सेटिंग्स तो आप कैसे करेंगे। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन पे हिट। बहुत जल्द मिलेंगे, अपना ख्याल रखिए, अकाउंटिंग सीखते रहिए। Bye bye, take care.